दोस्तों देवकर एरपोर्ट एक और टेस्ट में हुआ फाइनल दिल्ली से आई तीन सजस्य विवरो आप सिविल एविएशन सिक्क्योर्टी टीम ने देवकर एरपोर्ट का दिरेक्षन किया रीजिनल डारेक्टर अनिल लक्रा के ने ट्विट में आई टीम ने देवकर एरपोर्ट के डारेक्टर संदीब दिंगरा वो प्रोजेक्ट मेनेजर के दास के साथ 6 घंडे तक देवकर एरपोर्ट में सुरक्षा के सभी मानकों की समिक्षा की इस दोरान एरपोर्ट की बाउंडरी, एटीसी, रनवे, टर्मिनल, स्कैनर, चेक इन काउंटर, सीसी टीवी कैमरा, एप्रोन की पार्किंग, एरिया समेत एरपोर्ट के आसपास के भवनों की उचाई का भी निलिक्षन किया इस दोरान स्कैनर, चेक इन काउंटर, वो मेटर डिटक्टर, मॉक ड्रिल कर ट्रीम ने जाँच की BCAS के अधिकारियों ने सुरक्षा में एरपोर्ट की सुरक्षा के में परतिन नियुकती जरकन पुलिस के जबानों वो अधिकारियों की थे एरपोर्ट समयत हवाई यतरा के लिए आने वाले यतरियों की सुरक्षा के कई बिन्दों पर पुछताच की पुलिस जबानों को टर्मिनल में बोर्डिंग, पैसंजर मुवमेंट, सिस्टम, पैसंजर जांच के सभी सिक्योर्टी पोइंट्स के बिन्दों पर BCAS के अधिकारियों ने अवस्चक सुझाव दिये हैं रिजिनल डायक्टर ने पार्किंग एरिया में भी सुरक्षा के पूरे सिस्टम को बनाये रखने का निर्देश पुलिस जबानों को दिया है एरपोर्ट में डायक्टर को एरपोर्ट के आसपास स्पेडों की उचाई पर नियमित रूप से निगरानी करने का निडरेश दिया इस दोरान टीम ने पिछले दिनों देवगर एरपोर्ट में एरक्राप्ट के केरिब्रेस्टन की रिपोर्ट भी प्राप्त की टीम ने टेखनीकल वो फिजिकल रूप से देवगर एरपोर्ट के फाइदर टेस्टिंग में पूरी तरह से सनतूर्ष जताई है साती सुरक्षा के सभी मानकों पर देवगर एरपोर्ट को हरी जंडी भी दे दी है दोस्तों एक के बाद एक टेश्ट में दिवगर एरपोर्ट आए सभी अधिकारी संतुष्ट दिखाई दे रहे हैं जिससे की परतीत होता है कि बहुत जल्द ही दिवगर एरपोर्ट से खुसकवरी निकल कर सामने आएगी कि किस दिन एरपोर्ट का उद्गाटन होने बाला है दोस्तों जहां तक उम्मीद जताई जा रही है कि अपरिल के किसी भी दिन एरपोर्ट का उद्गाटन हो सकता है जब भी परधान मंतरी नरेंद मोदी और एवियेशन मिनिस्टर जियोतिराज सिंध्याजी देवगर एरपोर्ट आकर उद्गाटन करने में सक्षम होंगे दोस्तों आपको कह लगता है ये सूप महुरत किस दिन निकल कर आएगा जब परधान मंतरी देवगर एरपोर्ट आकर उद्गाटन करेंगे हर तरह की टेस्टिंग और हर तरह के लैसेंस के प्राप्ट करने के बाद भी अभी तक फैदर डेट निकल कर नहीं आई है लेकिन की बहुत जल्द अगले महिने ही एरपोर्ट के उद्गाटन होने की संबावना 90% तक लग रही है अधिकारियों के अनुसार अप्रेल महिने में ही एरपोर्ट चालू भी कर दिया जाएगा और पहली फलाइट भी उसी दिन उडान भरेगी तो दोस्तों ये नियूज आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट जरूर करें और ऐसे ही नियूज के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक और सियर करें